अगर बहनो आज जो डांग टिकट जारी किये गए हैं उनमें एक की तरफ में ध्यान दूँगा पैसे त्रिगुणा जी का तो परिवार ही यहां मौझूद है और कई जिनके डांग टिकट उनके परीजन यहां आज उनके भी दर्शन करने का अफसर्द मिल रहा है लेकिन एक मैं उलेक जुरू करना चाहूँगा उसमें एक डांग टिकट है दिन्शो मेहता जी का अब यह नाम चर्चा में बहुत कम आता है लेकिन दिन्शो मेहता जी गांधी जी के पर्सनल फीजिशन थे और वो नेचरोपधी को समर्पित थे पूरी तरह अपना जीवन की हर चीज में नेचरोपधी सबसे पहले रहती थी और उसका प्रभाव गांधी जी के जीवन पर भी था और गांधी जी कहते थे कि प्राकृतिक चिकित्सा नेचरोपधी प्राकृतिक चिकित्सा जीवन जीने का तरीका है यह किसी हिलाज का तरीका नहीं है यह इस बात में बहुत बड़ी ताकत है जो गांधी जी ने खई उन्होंने तावुम्र इस बात पर अमल किया और प्राकृतिक चिकित्सा प्रद्धिको जीवन का आधार बनाया साथियों गांधी जी ने जो सिखा था उसके पीछे भारत की प्रिवेंटिव और क्यूरेटिव हेल्ट केर से जुड़ी एक सम्रुद्ध बिरासत रही है हमारे पास हजारों वर्षों पुराना लिटरेचर है वेदों में गंबीर बिमार्यों से जुड़े गिलाज की चर्चा है लेकिन दुर्भाग से हम अपनी इस पुरातन रिसर्च को ज्यान के इस खजाने को आधुनिक्ता से जोड़ने में इतने सफर नहीं हो पाए और इसी स्थिति को बीते पांच वर्षों में हमने लगातार बदलने का प्रयास किया है उसकी एक सेंटिटी बने है उसका एक साइंटिफिक वर्जन तयार है जो लेब में के अंदर तरासा गया है जिसको मेडिकल साइंस की दुनिया समझ सके इस रूप में उसका प्रस्तुति करना हो और इसी के तहट आयुश को भारत के हिल्ट केर सिस्टिम का हम सबनाने पर बल दिया जा रहा है